नमस्कार दोस्तों, सुरेन हिंदी क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज हम काव्य शास्त्र के प्रश्न पढ़ेंगे। काव्य शास्त्र के वो प्रश्न जो स्नातकोत्तर काव्य शास्त्र है, जो दस बिंदु हैं, काव्य हेतु है, काव्य लक्षण है, काव्य प्रयोजन है, साधारणीकरण है, रस निष्पत्ति है, ध्वनि सिद्धांत है, वक्रोक्ति सिद्धांत, अरस्तु का अनुकरण सिद्धांत, लोंजाइन्स का उदात्त सिद्धांत और मनोविश्लेषणवाद है। ये दस जो बिंदु हैं, ये दस बिंदु ही पहले स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम में शामिल हुआ करते थे, आजकल बढ़ा दिए हैं। इसमें अब प्रश्न कितने आएंगे, इनमें से जितने प्रश्न आएंगे वो निश्चित है इस वीडियो के अंदर जो है वो ऐसे प्रश्न दिए गए हैं जो आपको बहुत ज़्यादा लाभान्वित करेंगे और निश्चित रूप से एग्जाम में भी इसमें से प्रश्न जो है वो आएंगे, क्योंकि इसमें बहुत से प्रश्न जो है वो बार बार रिपीट हुए हुए हैं जिनको केवल एक बार ही लिखा है। तो ये दस बिंदु जो है, मनोविश्लेषणवाद इसमें नया जुड़ा है, जो पहले मार्क्सवाद चलता था उसकी जगह जुड़ा है। तो हम प्रश्नों को शुरू करते हैं। सारे प्रश्न पहले वो प्रश्न हैं जो RPSC first grade में आए हुए हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम में आए हुए हैं। इससे हमें ये पता चलेगा कि प्रश्न की शैली क्या आती है, किस तरह का प्रश्न आता है, और फिर वो प्रश्न भी हैं जो आ सकते हैं। पहला प्रश्न है, काव्यात्मा ध्वनि रीति बुद्धर्य समानात पूर्व स्नत स्तया भाव जगदुर परे भागता महुस्त मन्ने। यह कथन इनमें से किस आचार्य का है? अब देखिए, पंक्ति हमें पढ़नी आए या न आए, पंक्ति का अर्थ क्या है ये हमें समझ में आए या न आए, हमें सिर्फ ये ध्यान में रखना है कि ये कथन जो है वो किसका है। ध्वनि शब्द आया है, ध्वनि शब्द आया है, आनंदवर्धन का कथन है। ध्वनि सिद्धांत के प्रवर्तक, ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक आनंदवर्धन है। दूसरा प्रश्न है, ये आए हुए प्रश्न है, इनमें से अरस्तु के अनुकरण सिद्धांत से संबंधित कौन सा कथन नहीं है? यानी अरस्तु के अनुकरण सिद्धांत से संबंधित दो प्रश्न इस तरह के आए हुए हैं जिनका उत्तर एक ही प्रकार से है। देखिए कितना सरल प्रश्न बनेगा ये। इसमें लिखा हुआ है कि अनुकरण का अभिप्राय भावपरक अनुकरण से है, न कि यथार्थ वस्तुपरक अनुकरण से। अनुकरण अनुकरण का संबंध प्लेटो, अनुकरण के संबंध में प्लेटो और अरस्तु के मत में कोई अंतर नहीं है। तो ये कथन जो है वो गलत है। और ये जब दोबारा से रिपीट हुआ ये प्रश्न दूसरी भर्ती में, तब भी यही कथन जो है उसका उत्तर था। प्लेटो और अरस्तु के मत में कोई अंतर नहीं है, ये कथन गलत है। इन दोनों के अनुकरण सिद्धांत में अंतर है।
अनुकरण के आदर्श तत्व का समावेश भी होगा और वह सुंदर एवं आनंददायी होगा। व्यष्टि से संबद्ध होते हुए भी वह व्यष्टि यानी व्यष्टि से संबद्ध होते हुए भी वह समष्टिगत सत्य का प्रतिपादन करेगा। ये भी अनुकरण से संबंधित है, जो सही कथन है। अब देखिए तीसरा प्रश्न है, आचार्य कुंतक ने निम्नलिखित में से किसे वक्रोक्ति का एक भेद नहीं माना है? तो पद पूर्वार्ध है, पद परार्ध भी है, पर बंध वक्रता भी है, वर्ण विन्यास वक्रता भी है, कल्पना वक्रता इसमें नहीं है। छह भेद माने हैं, छह के छह इसमें प्रश्न जो है वो बहुत बार रिपीट हुए हैं। एक प्रश्न है जिसमें छह भेद के नाम लिखे हुए हैं। चौथा प्रश्न है औदात्य सिद्धांत। अब देखिए लोंजाइन्स का जो औदात्य सिद्धांत है, इसको उदात्त सिद्धांत भी कहते हैं, उदात्तीकरण भी कहते हैं, काव्य में उदात्त तत्व भी कह सकते हैं। तो औदात्य सिद्धांत के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? लोंजाइन्स के प्रसिद्ध ग्रंथ का नाम पेरीइप्सुस है। पेरीइप्सुस जिसका अंग्रेजी नाम ऑन the Sublime है। बालेयता औदात्य का आवश्यक तत्व है, ये कथन गलत है। बालेयता औदात्य का आवश्यक तत्व नहीं है, बल्कि बालेयता औदात्य का बाधक तत्व है। इन्होंने तीन बाधक तत्व बताए हैं, शब्दाडंबर, वाणीडंबर और बालेता। तो इसमें बालेता जो है वो औदात्य का आवश्यक तत्व नहीं है, बल्कि औदात्य का बाधक तत्व है। भावावेश की तीव्रता औदात्य का तत्व एवं अंतरंग पक्ष है, ये सही है। गरिमा में रचना विधान औदात्य का महत्वपूर्ण तत्व है, ये सही है। पांच इन्होंने तत्व बताए हैं और तीन बाधक तत्व बताए हैं इसमें, तो ये कथन जो है वो गलत है। साधारणीकरण के संदर्भ में कहा गया यह वाक्य भावकत्व साधारणीकरणम निम्न में से किस आचार्य का है? तो ये भट्टनायक का है। भट्टनायक जो है वो साधारणीकरण के सिद्धांत के प्रवर्तक भी माने जाते हैं, प्रथम प्रयोक्ता माने जाते हैं साधारणीकरण सिद्धांत के। तो भट्टनायक जो है वो रस सूत्र के तीसरे व्याख्याता हैं और इनका ही ये कथन है जो बार बार रिपीट होता है। प्रश्न एक बार ही आपको मिलेगा, इसमें आपको ध्यान में रखना है। और ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएंगी। कल भी टेलीग्राम ग्रुप पे कुछ पीडीएफ डाली थी, बच गई होंगी तो और डाल देंगे, इसको भी टेलीग्राम ग्रुप पे डाल देंगे जो इसी नाम से है, सुरेन हिंदी क्लास के नाम से। छठा प्रश्न है जो बहुत बार आया हुआ है, जैसे काव्य से यश यश अर्थ करते व्यवहार विदे शिवेत्र रक्षते सद्य परिनिवर्ते कांता सम्मित उपदेश युजे। देखिए काव्य प्रयोजन के विषयक उपयुक्त मत किस आचार्य का है? तो ये काव्य प्रयोजन के संदर्भ में है, मम्मट का कथन है, काव्य प्रकाश उनका ग्रंथ है और उसमें इन्होंने छह जो है ये काव्य प्रयोजन बताए हैं जो इसमें लिखे हुए हैं।
देखिए सात का प्रश्न देखिए, काव्य लक्षण एवं लक्षणकार की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सुमेलित नहीं है? कितना अच्छा प्रश्न है, कितना सरल प्रश्न है। शब्दार्थों सहित तो काव्यम तो भाम्य का है, वाक्य रसात्मक काव्यम विश्वनाथ का है, रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम दंडी का नहीं है, ये सबको पता है, ये जगन्नाथ का है। रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम जगन्नाथ का है, जो रस गंगाधर के लेखक हैं, सत्रहवीं शताब्दी के हैं, और रस गंगाधर की ये पंक्ति है, तो ये दंडी की नहीं है, तो ये इसका उत्तर हो जाएगा, ये सुमेलित नहीं है। तद दोषो शब्दार्थो स गुणावलंकृति पुनः कवापी, ये मम्मट की है, मम्मट जो काव्य प्रकाश के लेखक हैं। तो ये ये पंक्तियां बहुत बार रिपीट होती हैं, ये अच्छी तरह से कंठस्थ होनी चाहिए, क्योंकि इनका प्रश्न गलत हो ही होते ही हम बहुत पीछे चले जाते हैं। शक्ति निर, निपुणता लोकशास्त्र काव्याध्य वेध्वानाथ और काव्यज्ञ शिक्षणीयाभ्यास इति हेतु, ये देखिए काव्य हेतु, काव्य हेतु विषयक उपयुक्त मत इनमें से किस आचार्य का है? तो इनमें से ये जो मत है जो वामन का है, आचार्य वामन का है। ये जो कथन है ये भी प्रश्न जो है वो सीधा पूरा कथन जो है वो काव्य हेतु का दिया है इन्होंने, वो पूरा यूं की यूं दे दिया प्रश्न। अब देखिए नौवां प्रश्न है, रस निष्पत्ति के व्याख्याकारों में से भट्टनायक के सिद्धांत को इनमें से क्या कहा जाता है? तो भट्टनायक का जो सिद्धांत है उसको भुक्तिवाद कहा जाता है, भोगवाद भी कह सकते हैं, क्योंकि अभिव्यक्तिवाद जो है ये अभिनव गुप्त का है, अनुमितिवाद शंकुक का है, और उत्पत्तिवाद जिसको आरोपवाद भी कहते हैं ये भट्ट लोल्लट का है। ये चारों चार व्याख्याता जो है ये आपको याद रखने पड़ेंगे, जो प्रमुख व्याख्याता हैं रस निष्पत्ति के अंदर आएंगे ये। भरत मुनि के रस निष्पत्ति विषयक सूत्र के प्रथम व्याख्याता कौन थे? तो प्रथम व्याख्याता भट्ट लोल्लट थे, प्रथम भट्ट लोल्लट थे, दूसरे आचार्य शंकुक थे, तीसरे भट्टनायक थे और चौथे अभिनव गुप्त थे। ये क्रम से आपको याद होने चाहिए, इनका कालक्रम भी पूछ सकता है वैसे। रमणीयार्थ प्रतिपादक, देखो ये कथन आ गया है, रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम काव्य लक्षण से संबंधित उक्त कथन किस विद्वान का है? तो ये पंडित जगन्नाथ का है, सत्रहवीं शताब्दी के हैं, रस गंगाधर पुस्तक के लेखक हैं और बहुत ज़्यादा बार रिपीट होने वाला ये प्रश्न है। बारहवां प्रश्न है कि इनमें ध्वनि विषयक, ध्वनि विषयक कथन गलत है, गलत कथन है। इनमें ध्वनि विषयक गलत कथन है, तो इनमें ध्वनि से संबंधित, ध्वनि सिद्धांत से संबंधित कौन सा कथन गलत है? देखिए प्रश्न आया हुआ है ये भी।
पहला कथन है, काव्य सिद्धांत के रूप में ध्वनि शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग ध्वन्यालोक नामक ग्रंथ में मिलता है। ध्वन्यालोक किसका है? आनंदवर्धन का है। ध्वनि सिद्धांत व्याकरणों के स्फोटवाद पर आधारित है, ये भी सही है, ये प्रश्न भी आया हुआ है, सीधा प्रश्न आया हुआ है, स्फोटवाद, ध्वनि सिद्धांत किस पर आधारित है? स्फोटवाद पर। विद्वान उस काव्य को ध्वनि कहते हैं जिसमें कथित शब्द और अर्थ, शब्द और अर्थ को अपने गुण बनाकर व्यंग्यार्थ की अभिव्यक्ति करते हैं। और चौथा कथन है, आचार्यों ने ध्वनि काव्य के दो प्रमुख भेद माने हैं, लक्षणामूला और व्यंजनामूला। ये कथन गलत है क्योंकि इन्होंने ध्वनि काव्य के जो दो भेद माने हैं, जो प्रमुख भेद माने हैं, उसमें लक्षणामूला और अभिधामूला है। ये दो भेद माने हैं, लक्षणामूला और अभिधामूला। तो ये जो है वो, ये कथन जो है वो गलत हो जाएगा। तेरह नंबर का प्रश्न है, इनमें वक्रोक्ति विषयक कौन सा कथन सही नहीं है? वक्रोक्ति के विषय में कौन सा कथन सही नहीं है? आचार्य कुंतक ने वक्रोक्ति को काव्य की आत्मा के रूप में स्वीकार किया है, ये तो सही है। इस सिद्धांत का प्रमुख ग्रंथ वक्रोक्ति जीवितम है, तो वक्रोक्ति जीवितम सिद्धांत है और वक्रोक्ति जो है वो आत्मा माना है। आचार्य कुंतक ने वक्रोक्ति के प्रमुख भेद आठ माने हैं, तो ये कथन गलत है क्योंकि प्रमुख भेद जो है वो आठ नहीं बल्कि छह माने हैं और उनका प्रश्न भी जो है वो बहुत बार आया हुआ है। आचार्य कुंतक औचित्य को वक्रोक्ति का अनिवार्य तत्व मानते हैं, तो इसमें कथन जो है ये गलत हो जाएगा क्योंकि इसमें आठ लिखा हुआ है जबकि इसके छह भेद हैं। ये देखिए, रस निष्पत्ति और साधारणीकरण के सम, से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है? प्रश्न देखो किस तरह से आए हुए हैं। रस निष्पत्ति और साधारणीकरण से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है? साधारणीकरण का सिद्धांत वस्तुतः भट्ट लोल्लट की देन है, यह कथन गलत है। साधारणीकरण का सिद्धांत वस्तुतः भट्ट नायक की देन है, न कि लोल्लट की। तीसरे व्याख्याता की, ये पहला व्याख्याता है रस सूत्र का। अब लेकिन ये कथन भी पढ़ने जरूरी है। उत्पत्तिवाद के अनुसार रस का विभावादि के साथ उत्पाद्य उत्पादक भाव संबंध माना गया है, ये सही है उत्पत्तिवाद के अनुसार, क्योंकि उत्पत्तिवाद भट्ट लोल्लट का ही है। अभिधा से काव्य का अर्थ बोध होने के बाद भावत्व व्यापार द्वारा भावादि का साधारणीकरण होता है। आचार्य शंकुक रस निष्पत्ति सिद्धांत अनुमितिवाद कहलाता है, ये भी सही है। तो ये कथन जो है वो गलत है इसमें। प्रश्न देखिए, अनुकरण सिद्धांत की दृष्टि से कौन सा कथन सही नहीं है? कौन सा कथन सही नहीं है वो इसमें दिया हुआ है। अनुकरण की दृष्टि से अरस्तु का मत प्लेटो के मत से भिन्न है, ये सही है, क्योंकि पहले जो प्रश्न आया उसमें उत्तर ये था और उसमें लिखा हुआ था कि प्लेटो के अरस्तु और प्लेटो के मत भिन्न नहीं है, ये लिखा हुआ था, लेकिन इसमें भिन्न है तो ये कथन सही हो गया। अरस्तु शुद्ध प्रतिकृति को मानते हैं, भावना में और कल्पना में अनुकरण को नहीं। ये गलत कथन है, क्योंकि वो भावना में और कल्पना में अनुकरण को मानते हैं। अनुकरण को नया अर्थ प्रदान कर अरस्तु ने कला का स्वतंत्र अस्तित्व स्थापित किया है, ये कथन भी सही है। अरस्तु कला को प्रकृति की अनुकृति मानते हैं, ये कथन भी सही है और सीधा प्रश्न भी आया हुआ है, कला को प्रकृति की अनुकृति मानने वाले अरस्तु हैं। तो इसमें कथन दो गलत है। सोलह नंबर का प्रश्न है, लोंजाइन्स के उदात्त तत्व की दृष्टि से कौन सा कथन गलत है? देखिए, महान धारणाओं की क्षमता और भावावेश की तीव्रता उदात्त तत्व के अंतरंग पक्ष हैं, ये तो सही है, अंतरंग पक्ष हैं ये दोनों ही। अंतरंग पक्ष को लोंजाइन्स ने जन्मजात माना है, ये बात भी सही है। अंतरंग पक्ष जो है वो दो माने हैं उन्होंने और दोनों को जन्मजात माना है। अलंकार योजना को उदात्त तत्व का विरोधी माना है, ये गलत है कथन। अलंकार योजना को उदात्त तत्व का विरोधी नहीं माना है, विरोधी तो तीन माने हैं, शब्दाडंबर, भावाडंबर और बालेता। उत्कृष्ट भाषा उदात्त तत्व का बहिरंग है, ये भी सही कथन है। तो इसमें अलंकार योजना उदात्त तत्व का विरोधी माना है, ये गलत है। देखिए, आचार्य दंडी ने काव्य हेतु किसे माना है? तो आचार्य दंडी जो हैं इन्होंने काव्य हेतु प्रतिभा, शास्त्र ज्ञान, अभ्यास को माना है, इन तीनों को माना है इन्होंने। अठारह नंबर का प्रश्न है, कौन से आचार्य ने चतुर्वर्ग की प्राप्ति का प्रयोजन माना है? तो चतुर्वर्ग की प्राप्ति का प्रयोजन जो है वो पहले भामह ने माना है। चतुर्वर्ग की प्राप्ति का काव्य प्रयोजन जो है वो भामह ने माना है। भारतीय काव्य शास्त्र का प्राचीनतम ग्रंथ है, तो इनमें प्राचीनतम ग्रंथ जो है वो भरत मुनि का नाट्यशास्त्र है। भरत मुनि का नाट्यशास्त्र सबसे प्राचीन ग्रंथ है, ये प्रश्न भी आया हुआ है। ध्वनि के त्रिविध प्रकार निम्न में से कौन से हैं? त्रिविध प्रकार जो है वो कौन से हैं? तो वस्तु, अलंकार और रस। वस्तु ध्वनि, अलंकार ध्वनि, रस ध्वनि, ये तीन भेद जो है वो ध्वनि के माने जाते हैं। अभिनव गुप्त का रस निष्पत्ति विषयक मत कहलाता है, तो ये तो सरल प्रश्न हो गया। अभिनव गुप्त का रस निष्पत्ति सिद्धांत जो है, मत जो है वो अभिव्यक्तिवाद है। अनुमितिवाद आचार्य शंकुक का है, उत्पत्तिवाद भट्ट लोल्लट का है, भुक्तिवाद जो है ये भट्ट नायक का है। और भट्टनायक के जो है भुक्ति, भट्टनायक का जो भुक्तिवाद है ये भट्टनायक का ही साधारणीकरण का सिद्धांत उन्होंने ही दिया है।
देखिए, चित्र तुरंग न्याय के अवधारणा का उपयोग किस आचार्य ने रस निष्पत्ति की व्याख्या में किया है? तो ये इन्होंने किया है आचार्य शंकुक ने, जो अनुमितिवाद के प्रवर्तक हैं। अनुमितिवाद जिनका मत है, सिद्धांत है, वो आचार्य शंकुक हैं। इन्होंने चित्र तुरंग न्याय की अवधारणा का उपयोग किया है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार साधारणीकरण होता किसका होता है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार साधारणीकरण आलंबन के धर्म का होता है। ये प्रश्न बहुत बार रिपीट हुआ है, कई प्रकार से रिपीट हुआ है। तो आलंबन के धर्म का धर्म का जो है वो साधारणीकरण आचार्य रामचंद्र शुक्ल मानते हैं। कवि की अनुभूति को साधारणीकरण जो है, कवि की अनुभूति का साधारणीकरण डॉक्टर नगेंद्र मानते हैं, है ना। लेकिन आलंबन के धर्म का आचार्य रामचंद्र शुक्ल मानते हैं। अब देखिए इसमें उदात्त के बाधक तत्व हैं। ये प्रश्न है लोंजाइन्स के उदात्त सिद्धांत का। इसमें तीन बाधक तत्व इन्होंने बताए हैं, पांच स्रोत बताए हैं, पांच जो है जिसमें दो अंतरंग हैं और तीन बहिरंग हैं, पक्ष हैं, और तीन इन्होंने बाधक तत्व बताए हैं उदात्त के। इसका मतलब होता है कि कविता को श्रेष्ठ बनाने में बाधक होते हैं तीन चीज, शब्दाडंबर, बलिष्ठता और भावाडंबर, उपयुक्त सभी। शब्दाडंबर यानी शब्दों का दिखावा, भावाडंबर यानी भावनाओं का दिखावा, और बलिष्ठता होती है बचकानापन। 25 नंबर का देखिए, लोंजाइन्स, ये इसी से संबंधित आ गया। लोंजाइन्स का उदात्त का अंतरंग स्रोत किसे माना है? तो दो मैंने अभी बताया, दो अंतरंग स्रोत हैं और तीन बाह्य स्रोत हैं, बहिरंग स्रोत। महान विचार एवं धारणा को, उद्दाम आवेग या प्रबल भावों की उत्कृष्टता को, यानी उक्त दोनों को ही अंतरंग स्रोत जो है इन्होंने माना है। देखिए, अरस्तु के अनुकरण सिद्धांत में अनुकरण का अर्थ है, तो अनुकरण का अर्थ पुनः प्रस्तुतिकरण भी है, पुनर्निर्माण भी है, पुनर्सृजन भी है। तो उपयुक्त सभी जो है वो इसमें आएंगे। उदात्त अभिव्यंजना का अनिर्वचनीय प्रकर्ष और वैशिष्ट्य है, ये कथन किसका है? तो ये उदात्त शब्द आ गया है, यानी लोंजाइन्स का है, उदात्त सिद्धांत उन्हीं का है। ये देखिए सब प्रश्न देखिए 28 का, ये शायद रिपीट भी हो गया बाद में। शरीर ताव दिष्टार्थ वैचित, यानी ये काव्य की यह परिभाषा किसने दी है? तो ये आचार्य दंडी की परिभाषा है, ये ध्यान में रखनी है, ये आती है और इतनी बार आई हुई है कि इसका प्रश्न भी रिपीट हो गया, ये ध्यान में नहीं रहा कि लिखा हुआ भी है शायद। ये देखिए, ये काव्य प्रयोजन के संदर्भ में यह मत है, दुखार्ताना श्रम त्राना शोकार्तन, यानी दुख श्रम शोक तपस्वी नाम विश्राम जननन लोक के नाट्य, ये किसका कथन है काव्य प्रयोजन के संदर्भ में? तो ये है भरत मुनि का। भरत मुनि जो है उनका कथन है। साधारणीकरण भावना का व्यापार नहीं, बल्कि व्यंजना का अलौकिक विभावन व्यापार है। यह कथन किसका है? तो यह कथन है अभिनव गुप्त का। अभिनव गुप्त ये कहते हैं कि साधारणीकरण जो है वो व्यंजना का अलौकिक विभावन व्यापार है। ये वक्रोक्ति सिद्धांत की पंक्ति है, वैदग्ध भंगी भणिति। यह कथन किसका है? तो ये वक्रोक्ति सिद्धांत के प्रवर्तक आचार्य कुंतक का है। वक्रोक्ति के भेदों के संबंध में निम्नांकित में से सही कथन है, यानी वक्रोक्ति के जो भेद हैं उनमें से कौन सा कथन सही है? तो वर्ण विन्यास वक्रता और वाक्य वक्रता, पद परार्ध वक्रता, पद पूर्वार्ध वक्रता, प्रकरण वक्रता और प्रबंध वक्रता, उक्त सभी, यानी इसके छह भेद माने गए हैं। और जिसमें पहले दो देखो याद ऐसे करने हैं, पहले दो तो वैसे हैं, वर्ण विन्यास और वाक्य विन्यास, और पद परार्ध, पद पूर्वार्ध, प्रकरण वक्रता और प्रबंध वक्रता। तो ये कुल छह भेद जो है वो वक्रोक्ति के आचार्य कुंतक ने जो है वो माने हैं। ये प्रश्न आता है इसका निम्न में से कौन सा नहीं है। एक अलग ढंग से प्रश्न आया हुआ वो भी इसमें लिखा हुआ है, असिस्टेंट प्रोफेसर में आया था। ध्वनि प्रस्थापक परमाचार्य कहे जाते हैं, तो ध्वनि प्रस्थापक परमाचार्य जो है वो आचार्य मम्मट को कहा जाता है। ग्रंथ पेरिप्सुस ऑन द सबलाइम के लेखक हैं। ये प्रश्न वैसे आ भी गया है, लॉन्जाइन्स का ये ग्रंथ है, उदात्त सिद्धांत इसी में है उनका। पैंतीस का प्रश्न है, निम्न में से कौन सा लॉन्जाइन्स के उदात्त के बहिरंग स्रोत में नहीं है? अब देखिए अंतरंग स्रोत का प्रश्न आ चुका है, कुल पांच स्रोत हैं जिसमें बहिरंग स्रोत नहीं है, तो भावों का उदात्त चित्रण नहीं है भाई, क्योंकि ये तो अंतरंग पक्ष में है। अलंकार योजना है, उत्कृष्ट भाषा है, गरिमा में रचना विधान है। कुल पांच हैं इसमें, और जिसमें पहला जो है वो भावनाओं से संबंधित है, उदात्त विचारों से संबंधित है, दूसरा भावों का उदात्त चित्रण से है। ये दो तो जो है वो अंतरंग पक्ष हैं, और ये तीन अलंकार, भाषा और रचना विधान, ये तीन जो है ये बहिरंग स्रोत में आते हैं। और तीन इन्होंने बाधक तत्व बताए हैं, शब्दाडंबर, भावाडंबर और बाल बलिष्ठता। ध्वनि सिद्धांत के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? ध्वनि सिद्धांत के संस्थापक आचार्य आनंदवर्धन हैं, ये तो सही है। ध्वनि सिद्धांत का आधार व्याकरण का स्फोटवाद है, ये भी सही है। ध्वनि के दो प्रमुख लक्षण, लक्षणामूला और दो प्रमुख भेद, लक्षणामूला और अभिधामूला, ये भी सही है। व्यंग्यार्थ के आधार पर आनंदवर्धन ने काव्य के पांच भेद किए, ये गलत है। व्यंग्यार्थ के आधार पर आनंदवर्धन ने काव्य के तीन भेद किए हैं, तीन भेद किए हैं।
और तीन भेद जो है इसमें, उत्तम काव्य, मध्यम काव्य और अधम काव्य, तीन भेद जो है वो इसमें किए हैं। इसमें पांच लिखा हुआ है। ये देखिए सैंतीस का प्रश्न देखिए, आचार्यों को उनके ग्रंथों से सुमेलित कीजिए। ग्रंथ इनके ही नहीं बल्कि और जो आचार्य हैं उनके भी हमें देख लेने चाहिए। भामह का ग्रंथ है काव्यालंकार, दंडी का है काव्या, काव्यादर्श, आचार्य दंडी का काव्यादर्श है, मम्मट का काव्य प्रकाश है, आनंदवर्धन का ध्वन्यालोक है और कुंतक का वक्रोक्ति जीवितम है। प्रश्न देखिए, लोंजाइन्स की उदात्त संबंधी मान्यता अनुसार असंगत कथन है। असिस्टेंट प्रोफेसर में आए हुए प्रश्न है ये, अब शुरू हो रहे हैं। लोंजाइन्स की उदात्त संबंधी मान्यता अनुसार असंगत कथन है। विषय साधन नहीं साध्य है, ये कथन गलत है। विषय साधन नहीं साध्य है, ये कथन इस उदात्त संबंधी मान्यता अनुसार गलत है। प्राचीन काव्यानुशीलन आवश्यक है, ये सही है। विशद बिंबों की योजना उपादेयी है और विषय का विस्तार पूर्ण होना आवश्यक है, ये तीनों ही इससे संबंधित सही है और ये कथन जो है वो गलत बताया हुआ है। अनुकरण के, अरस्तु के अनुकरण सिद्धांत के संबंध में असंगत कथन है। अब देखिए ये प्रश्न भी आया था। कला प्रकृति की भावना में तथा कल्पना में अनुकृति नहीं है। ये देखो ये कथन first grade में आए हुए हैं, उनमें भी ये कथन आया हुआ, दोनों भावना में कल्पना में अनुकृति है ये बताया है, इसमें लिख दिया नहीं है, तो ये कथन गलत हो गया। काव्य का विषय प्रकृति का प्रतीयमान संभाव्य आदर्श रूप है, ये सही है। अनुकरण एक सर्जन क्रिया है, ये भी सही है। अनुकरण वह तंत्र है जिसके द्वारा कवि अपनी कल्पनात्मक अनुकृति की प्रक्षेपणीय अभिव्यक्ति को अंतिम रूप प्रदान करता है, ये भी सही है। चालीस का प्रश्न देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने क्रोचे के अभिव्यंजनावाद को भारतीय काव्यशास्त्र के किस सिद्धांत के निकटतम माना है? तो वो माना है वक्रोक्ति सिद्धांत के, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, ये ध्यान में रखना है। कुंतक ने अलंकारों का विधान वक्रोक्ति के किस भेद के अंतर्गत किया है? वक्रोक्ति के कुंतक ने छह भेद किए हैं, अलंकारों का विधान कौन से भेद में किया है? तो ये देखिए वाक्य पर वक्रता में किया है, यानी वाक्य के अंदर जो वक्रता आती है, टेढ़ापन आता है, जो चमत्कार सौंदर्य आता है, वो अलंकारों की वजह से ही तो आता है। तो वो अलंकारों का विधान वक्रोक्ति के वाक्य वक्रता में शामिल किया है, अंतर्गत है। ये देखिए, सुमेलित कीजिए सिद्धांत और दर्शन। ये रस सूत्र के व्याख्याता हैं, उनके सिद्धांत हैं, मत हैं, और वो कौन से दर्शन पर आधारित है। उत्पत्तिवाद जो है वो भट्ट लोल्लट का है, और ये जो है ये शैव दर्शन जी नहीं, उत्पत्तिवाद जो है ये मीमांसा दर्शन पर आधारित है। उत्पत्तिवाद भट्ट लोल्लट का सिद्धांत है, मत है, जो मीमांसा दर्शन पर आधारित है। अनुमितिवाद जो है ये न्याय दर्शन पर आधारित है, शंकुक का। और भुक्तिवाद जो है ये भट्ट नायक का सांख्य दर्शन पर आधारित है। और अभिव्यक्तिवाद जो है ये अभिनव गुप्त का शैव दर्शन पर आधारित है। ये हमें ध्यान में रखना है। ये देखिए, इसमें भरत मुनि के रस सूत्र के व्याख्याताओं के संदर्भ में कथन गलत है। अब देखिए, इसमें भी एक बात क्लियर हो जाएगी। भट्ट लोल्लट का उत्पत्तिवाद कहलाता है, ये सही है। आचार्य शंकुक का मत अनुमितिवाद कहलाता है, ये भी सही है। भट्ट नायक का मत आरोपवाद कहलाता है, ये गलत है। ये कथन गलत है इसमें, क्योंकि भट्ट नायक का मत आरोपवाद नहीं बल्कि भुक्तिवाद या भोगवाद कहलाता है। आरोपवाद तो इस उत्पत्तिवाद का ही दूसरा नाम है। अभिनव गुप्त का मत अभिव्यक्तिवाद कहलाता है, ये सही है। ये रिपीट हो गया है ज़्यादा बार आने की वजह से। काव्यम द्रष्टव्य, ये काव्य प्रयोजन के विषय में ये किसकी पंक्ति है? प्रीति कीर्ति हेतु, प्रीति और कीर्ति को जिसमें ये शायद दूसरी पंक्ति है। काव्य सददृष्टा दृष्टार्थ प्रीति कीर्ति हेतु, यानी काव्य प्रयोजन के विषय में यह कथन किसका है? तो ये आचार्य वामन का कथन है, जिन्होंने प्रीति और कीर्ति को काव्य प्रयोजन माना है। रस गंगाधर ग्रंथ के लेखक हैं, तो रस गंगाधर ग्रंथ जो है ये पंडित जगन्नाथ का है, जो सत्रहवीं शताब्दी से संबंधित हैं। और इसमें देखिए, प्रतिभा के दो भेद, कार्यत्री प्रतिभा व भावयित्री प्रतिभा किस विद्वान ने किया है? तो ये राजशेखर ने किए हैं। राजशेखर ने प्रतिभा के दो भेद किए हैं, कार्यत्री और भावयित्री। सैंतालीस का प्रश्न है, गुणालंकृत्यो शब्दार्थ्यो काव्य शब्दों विधेयते, काव्य लक्षण विषयक कथन किसका है? तो ये जो कथन है ये आचार्य वामन का ही कथन है, जो काव्य लक्षण से संबंधित है। ऊपर जो कथन आया वो काव्य प्रयोजन से संबंधित है, प्रीति और कीर्ति से संबंधित। शरीर ताव दृष्टा वैच्छिना पदावली, काव्य लक्षण विषयक यह कथन किसका है? ये आचार्य दंडी का है। ये रिपीट हुई है ये पंक्ति, और ये जो है वो दो बार ही नहीं बल्कि अनेक बार आई हुई पंक्ति है।
कौन सा कथन मनोविश्लेषणवाद से संबंधित नहीं है? यानी मनोविश्लेषणवाद से संबंधित कौन सा कथन नहीं है? यह मानव मन के विश्लेषण की पद्धति पर आधारित है, यह तो सही है। इसके जन्मदाता सिगमंड फ्रायड है, फ्रायड है, ये भी सही है। हिंदी में इलाचंद्र जोशी, जैनेन्द्र अज्ञेय इसी विचारधारा से प्रभावित साहित्यकार हैं, ये भी सही है, यानी ये गलत है। फ्रायड ने मानव मस्तिष्क के पांच भेद किए, पांच नहीं तीन किए, तीन भेद हैं इसके मस्तिष्क के। निम्न में से कौन सी रचना मनोविश्लेषणवाद से संबंधित नहीं है? पत्नी जैनेन्द्र की कहानी है, शरणदाता अज्ञेय की कहानी है, प्लेन चैन चैट जो है ये इलाचंद्र जोशी की कहानी है, तीसरी कसम फणीश्वरनाथ रेणु की कहानी है। तो ये इससे संबंधित नहीं है क्योंकि वो एक आंचलिक साहित्यकार थे। और जैनेन्द्र कुमार और इलाचंद्र जोशी और अज्ञेय जो है ये इनकी कहानियाँ मनोविश्लेषणवाद से संबंधित हैं। ये कुल पचास प्रश्न हैं, पचास के पचास प्रश्न महत्वपूर्ण हैं और निश्चित रूप से आप इनका जरूर अध्ययन करके जाएं, पढ़ के जाएं। प्रश्न इसमें से जितने आएंगे वो सारे ऐसे के ऐसे जो है वो आएंगे। धन्यवाद।